दोस्तो मैं आप लोगों से पूँछूंगा नोट बंदी से क्या फायदा हुआ और आप बोलिएगा कुछ नहीं ठीक है रोल करो आप आईए भाई साब भाई साब नोट बंदी से क्या फायदा हुआ आपको कुछ नहीं, की के? आरे नहीं भाई साब, ऐसे नहीं, मैं बताता हूँ आप आप बोलिये, नोट बंदी मतलब खोदा पहाड निकली चुहिया बोलिये, खोदा पहाड निकली चुहिया नमस्ते भाई साब अरे मुझसे सवाल पूछे ना मैं बताता हूँ आपको मोधी जी ने पूरे देश को एक लाइन में खड़ा कर दिया और नोटबंदी फुर्स फेल हो गई इस पर कुछ बोलिए आप बोलिए फेल तो हुई है नोटबंदी मैं पूछता हूँ मोधी जी से अरे काले धन से आखिर क्या परिशानी थी आपको बिचारा चुप चाप पड़ा रहता था किसी अलमारी में या किसी बेड के नीचे या किसी बाथरूम की टाइल्स के पीछे अब नोटबंदी से काला पैसा तो निकलता नहीं है धर्ना देने से निकलता है गाना गाने से निकलता है फेस्बुक पर पोस्ट डालने से निकलता है अब जिनके रहते 10 साल में 12 लाग करोण रुपय का घोटाला हुआ वो मौन मोहन सिंग्जी भी तो कहते हैं एक नोटबंदी फेल है भलेई बड़ी बड़ी गाडियों वाले 14,000 करोण का काला सफेद पैसा खुद रख कर गए लेकिन नोटबंदी फेल है सारे काले पैसों वालों के पते ठिकाने मिल गए रेड मार मार के 30,000 करोण रुपय लेकर आए लेकिन नोटबंदी तो फेल है है ना जाली नोटबंदी वालों के धंदे बंद हो गए कश्मीर में पत्थर बाजी बंद हो गई पर नोटबंदी फेल है टैक्स चोरों को अब जख मार के टैक्स भरना पड़ रहा है दो लाग फरजी कंप्रियों का परदाफाश हुआ पर नोटबंदी तो गुरू जिन गरीबों से तुम लोगों को अचानक प्यार मुहबबत हो गई है न उनी गरीबों के चरणों में अरपण हो रहे हैं ये पैसे फिर भी भाईयों नोटबंदी तो नोटबंदी फेल है देश ये देशभक्ती, इमानदारी ये सब यहाँ कालपनिक पात्र हैं इनका वास्तविक्ता से कोई लेना देना नहीं है अरे जनगण मन के लिए बावन सेकंड तो हम खड़े नहीं हो सकते अपता नहीं मोदी जी ने क्या सोचकर हम लोगों को कैश की लाइनों में खड़ा कर दिया एक कामर्शल प्रेक ले ले लेते हैं स्टार्बक्स कॉफी पियेंगे आप थोड़ा समय लगेगा बड़ी लंबी लाइन होती है वाँ अरे छोड़िये मोदी जी ने खुद को हीडो बनाने के लिए पुरे देश को अरे मोदी जी आपका कैरियर तो सेट था ना के लिए की नोट बंदी पता था इस देश में काले धन से बड़ी समस्या है काला मन कुछ नहीं होगा इंडिया में दो ही चीजों को कोई नहीं हिला सकता एक है हिमाले परवत और दूसरा मोदी जी का इरादा अरे ठीक है भईया चिंडू तुम पैक अप करो एर अच्छा भाई एक बात बताईए तुम्हारे घर में जब पानी की पाइप में कच्रा फस जाता है बाबी जी क्या करती है लिक्वेस्ट करती है क्या कच्रा भाई हट जाईए प्लीज अरे पंप लगाकर कच्रा बाहर प्रस करती है न वही किया मोदी जी ने पातों से नहीं धर्नों से नहीं जात पात से नहीं हिंदू मुसल्मान से नहीं खुशामत होरी से नहीं रिश्वत होरी से नहीं तादागिरी से नहीं कच्रा निकाला नोट बंदी से और ये मोदी जी का ही नहीं अमारा भी फैसला है समझे पर नोट बंदी से आपको क्या फायदा हुआ वो तो बताईए नोट बंदी से मेरा देश साफ हुआ अच्छा है अच्छा है चिंटू नाम लिख ले भईयागा लिख लो भाई मैं हूँ भारत मोदी जी के साथ चल रहा मैं देश की ताप जय हिंद